So hey guys, welcome to another video. आज को हम बात करने वाले हैं CISF ASI भर्ती 2023 बैच के बारे में। जी हाँ दोस्तों, इनकी नई नोटिफिकेशन आ चुकी है। मैं आपको नोटिफिकेशन भी सबसे पहले दिखाऊंगा, उसके बाद सारा डिटेल बताऊंगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं, यहाँ पर नई भर्ती है 2023 बैच की और पोस्ट जो होगी बहुत सारे पोस्ट देखने को मिलेगा। टोटल पद कितना है, क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, क्या एज लिमिट है, कब से स्टार्टिंग डेट है और क्या नोटिफिकेशन के अंदर है, कैसे नोटिफिकेशन को डाउनलोड करना और कैसे अप्लाई करना, ये सारा डिटेल्स इस वीडियो में आपको बताएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना समय लेते हुए। अगर आप देख रहे हैं तो लाइक करना, अपने दोस्तों को जरूर शेयर करना। सो गाइस, नोटिफिकेशन देख सकते हो, बहुत सारा पेज का है। मैं आपको एक बार जो है दिखा देता हूँ कितना सारा पेज है, ठीक है। टोटल जो है वो यहाँ पर देख सकते हो बीस इक्कीस पेज का यहाँ पर नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। तो जो इंपॉर्टेंट है वो सारा कुछ मैं आपको बता देता हूँ, जो कि यहाँ पर जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है जो जानना, तो उतना ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है। बाईस तेईस पेज का नोटिफिकेशन है, आप खुद से भी रीड कर सकते हो। मैं आपको लिंक नीचे प्रोवाइड कर दूँगा। सबसे पहले बात करते हैं लेते हैं कर लेते हैं इस, इसके अंदर यहाँ पर नोटिफिकेशन के अंदर क्या क्या डिटेल आई है। सबसे पहले देख सकते हो, assistant sub inspector stenographer and head constable ministerial in C I sub 2023 batch. बात कर लेते हैं यहाँ पर जो है डेट ऑफ सबमिशन, यहाँ पर देख सकते हो, आप खुद से रीड कर सकते हो। तीस तीन दो हज़ार तेईस से लेकर तेरह चार दो हज़ार तेईस तक यहाँ पर अप्लाई ऑनलाइन होगी और क्लोज डेट यहाँ पर दिया गया है। इसके अंदर और भी डिटेल्स की बात कर लेते हैं, यहाँ पर सारा डिटेल्स देख सकते हो। मेल एंड फीमेल दोनों यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो, इंडियन सिटीजन होना चाहिए। इसके अंदर यहाँ पर O M R based examination होगा और कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होगा और उसके बाद स्किल टेस्ट होगा, डॉक्यूमेंट टेस्ट होगा। ये सारा कुछ यहाँ पर लिखा गया है, लिख लिख दिया गया है। और यहाँ पर देख सकते हो, मैं आपको रीड करके दिखा दिखा दूंगा। देख सकते हो यहाँ पर the requirement process will be consist of physical standard test, उसके बाद यहाँ पर डॉक्यूमेंट टेस्ट, रिटन एग्जामिनेशन और अंदर O M R based computer based test, दोनों टेस्ट होगा और स्किल टेस्ट। उसके बाद यहाँ पर और भी डिटेल साथ दिया गया है। इसके अंदर सबसे पहले बात करते हैं कौन कौन सी पोस्ट देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले नंबर ऑफ पोस्ट की बात कर लेते हैं, कितना पोस्ट है। तो यहाँ पर जो है नंबर ऑफ पोस्ट की संख्या जो है वो 1220 लगभग पोस्ट है। लेकिन यहाँ पर जो है देख सकते हो कौन कौन से पोस्ट देखने को मिलेगा, direct male female departmental L D C और ये सारा कुछ, ठीक है। तो मैं आपको जो है जो इम्पोर्टेंट है ये सारा जो जॉब आती है वो किसके अंतर्गत आती है, तो हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के अंतर्गत आती है। और इसके बाद बात कर लेते हैं और भी डिटेल्स के बारे में। तो यहाँ पर सबसे पहले डिटेल्स की बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में, जो कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन इसके अंदर आ जाती है, एज लिमिट आ जाती है। तो एज एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो आपका होना चाहिए वो टेंथ प्लस टू होना चाहिए। किसी भी बोर्ड से हो, किसी भी स्कूल से हो, किसी भी राज्य से हो, आप आवेदन कर सकते हो। एज लिमिट जो आपका होना चाहिए वो अठारह से पच्चीस के बीच अगर आप यहाँ पर बिलोंग्स करो या फिर इस एज लिमिट के अंतर्गत आते हो तो बिल्कुल आप आवेदन कर सकते हो। बात कर लेते हैं यहाँ पर एज रिलैक्सेशन को देखकर, तो एज रिलैक्सेशन आपको देखने को मिल रही है पाँच साल की ओबीसी की छूट, तीन साल के लिए यहाँ पर ओबीसी की छूट और एसटी एस सी के लिए पाँच साल की छूट।
अलग अलग डिपार्टमेंट के लिए अलग अलग एज लिमिट छूट है। यहाँ पर देख सकते हो एल डी सी ई के लिए यहाँ पर जो है maximum age forty year old है और बहुत सारे यहाँ पर जो है दिया गया। तो जो इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बता दूँ। फिजिकल फिटनेस टेस्ट के अंदर जो आपका हाइट होना चाहिए मेल के लिए वह वह जो होना चाहिए वन सिक्स फाइव सेंटीमीटर और फीमेल जो के लिए जो हाइट होना चाहिए वह जो होना चाहिए वो वन फाइव फाइव सेंटीमीटर। वहीं एज रिलैक्सेशन हाइट रिलैक्सेशन भी देखने को मिल रहा है इसके अंदर one six two point five centimetre आपको ये देखने को मिलेगा। रिलैक्सेशन को अगर आप यहाँ पर अटैच करते हो तो बहुत सारे यहाँ पर ये एज रिलैक्सेशन जो देखने को मिलेगा वो अलग अलग स्टेट के लिए जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, त्रिपुरा, ये सारा कुछ, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बता दूँ। चेस्ट आप देख सकते हो यहाँ पर मेल के लिए सेवेंटी सेवन से लेकर एट्टी टू और फीमेल के लिए कोई चेस्ट यहाँ पर नहीं मेजरमेंट होगी। और इसके अंदर इस यहाँ पर बात करते हैं स्किल टेस्ट में अंदर देख सकते हो यहाँ पर सारा कुछ क्या क्या यहाँ पर जो है टाइपिंग भी है और इंग्लिश टाइपिंग भी है, ये सारा कुछ स्किल टेस्ट के अंदर देना पड़ेगा। मेडिकल स्टैंडर्ड खुद से रीड कर सकते हो, ठीक है। टैटू नहीं होना चाहिए बॉडी के ऊपर, और भी बहुत सारे यहाँ पर देखा नॉर्मल आई होना चाहिए, ठीक है। तो बात कर लेते हैं आप Dawnload Notification को कैसे करना है। तो जो इंपॉर्टेंट था मैंने आपको बता ही दिया। तो डाउनलोड करने का प्रोसेस मैं आपको बता दूं कैसे करना है। तो यहाँ पर सबसे पहले आ जानी है Sarkari govt vaccancy .com पर। तो चलिए मैं आपको लेकर चलता हूँ। सो गाइस देख सकते हो यहाँ पर जो है CISF ASI का आर्टिकल यहाँ पर दिया गया, ठीक है। और यहीं से आपको डाउनलोड करनी है, सारा कुछ यहाँ पर रीड कर लेना, ए टू जेड दे दिया गया है पूरा जो है बाईस तेईस पेज का जो भी यहाँ पर जो डिटेल्स था एक साथ मैंने निकाल के यहाँ पर जो है वो यहाँ पर दिया गया, ठीक है। मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो और यहीं से आपका डाउनलोड होगा। तो यहाँ पर देख सकते हो लास्ट डेट की बात करें यहाँ पर तीस मार्च दो हज़ार तेईस है और तेरह अप्रैल दो हज़ार तेईस तक यहाँ पर फॉर्म अप्लाई करने का डेट है। तो यहीं से आपका अप्लाई होगा और यहीं से डाउनलोड भी होगे। तो मैं आपको लिंक नीचे प्रोवाइड कर दिया हूँ डिस्क्रिप्शन में, जाकर विजिट कर लेना और अप्लाई कर लेना, यहीं से Dawnload Notification यहीं से कर लेना, आपका हो जाएगा। तो कैसे करना है तो मैं आपको लिंक भी दिया हूँ, या फिर गूगल पे सर्च कर लेना Sarkari govt vaccancy .com, चले आना इस वेबसाइट पर और यहीं से सारा कुछ होगा। तो बस वीडियो एंड करते आते रहो। तो जय हिंद, जय भारत।